केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को यह आदेश दिए हैं कि मजदूरों का जो पलायन अभी इस वक्त जिलों से और राज्यों से हो रहा है, उनको रोकने के लिए राज्यों की और जिला जिले की
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
जो सीमाएं हैं उनको सील कर दिया जाए, जिससे कि जो मजदूर इस वक्त पलायन कर रहे हैं वो पलायन नहीं करें। लेकिन MTTV India इस वक्त ईदगाह कॉलोनी के पास मौजूद है। ईदगाह कॉलोनी है, उस इलाके के अंदर हम मौजूद हैं। ये एक कच्ची बस्ती है जहाँ पर बहुत सारी संख्या में मजदूर रहते हैं। इन मजदूरों की एक समस्याएं हैं, यहाँ पर राशन पहुँच नहीं रहा है, लंबा समय हो गया, कोई इनसे पूछने के लिए नहीं आया है कि यहाँ पर इन लोगों को क्या असुविधा इस वक्त हो रही है। नगर निगम अजमेर कह रहा है कि साठ वार्डों के अंदर सैनिटाइज़र सैनिटाइज किया जा रहा है, लेकिन इन लोगों का कहना है कि यहाँ पर इस तरीके की कोई व्यवस्था अभी नहीं हुई है। MTTV India के पास यहाँ से कॉल आए हैं, सूचनाएं आई है, उसके बाद MTTV India इस वक्त इन लोगों से बातचीत करने आया है। तमाम लोग यहाँ पर आ गए हैं, बाहर इंतज़ार कर रहे हैं कि कोई प्रशासनिक अमला यहाँ तक पहुँचे और इन लोगों को सहायता करे। क्या दिक्कत इस वक्त इन लोगों के सामने आ रही है वो हम जान लेते हैं, और ये लोग वाकई काम क्या करते हैं। अच्छा, सबसे पहले आपका नाम बताइए और ये बताइए ये बताइए कौन-कौन से लोग, कौन-कौन से मजदूर कर, मजदूरी करने वाले लोग यहाँ पर रहते हैं?
मेरा नाम जी मेरा नाम है रूबी और हम ये टायर वाली गली में रहते हैं। उस वहाँ से लेके ठेठ वहाँ तलक सब मजदूर ही रहते हैं, ठीक है। कई बार पार्षद के पास भी जाके आए, ठीक है, और कई बार क्या नाम रे जो इधर है ना हमारे एक नेता, उनके पास भी जाके आए। आती है सामान है, लेकिन बाहर ईदगाह के गेट तलक है, यहाँ तलक कोई नहीं आ रहा है। सारे परेशान हो रहे, सारे मजदूर है, कोई किराएदार है, सब खाने पीने के वजह से दुखी हो रहे और जा रहे बर्तन ले लेके भी तो पुलिस वाले डंडे मार मार के भगा दे रहे। तो हम तो यही चाहते हैं यहाँ पे खाने पीने की व्यवस्था किया जाए और जो भी है, जो बाकी आप तो देख ही रहे हो।
अच्छा, आप लोगों को ये पता है यहाँ पर जो लोग हैं कि को-, ये कोरोना महामारी है क्या और इससे बचने के लिए क्या करना है, वो बताएंगे आप?
हम्म जी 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 जी, ये है कि जैसे हाथ बार बार धो, ठीक है, अपने अपने घर में रहो और बाहर फालतू किसी से मिलो जुलो मत। लेकिन यहाँ तो ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। इंसान भूख के मारे घर में कब तक बैठे रहेंगे? वहाँ जाते तो वहाँ पे भी भीड़ हो जाती है, तो पुलिस वाले डंडे मार मार के भगा दे रहे। अब जाएं तो जाएं क्या, करे तो करे क्या, आप ही बता दीजिए, हम तो आपसे ही पूछ रहे, बता दीजिए आप ही।
अच्छा, कोई गाड़ी तो आ रही होगी बाहर तक, लेकिन यहाँ तक नहीं आ रही है, आप ये कहना चाह रही हैं?
यहाँ तलक कुछ नहीं आ रहे, बस ईदगाह के गेट पे आ रहे। जैसे हम लोग सब जा रहे हैं ना तो पुलिस वाले मार के भगा दे रहे, यहाँ नहीं आ रहे। हम तो ये कह रहे हैं अगर जो आप दे रहे हो या गरीबों की मदद कर रहे हो तो आप एक एक थैली भले दो दो किलो का क्यों ना हो, सबके घरों में ले जा ले जाके दे दो, ताकि ना इकट्ठा होवे, ना भीड़ होवे, ना बीमारी फैले। हम भी यही चाहते हैं, लेकिन घर में भी कब तक रहेंगे आप बताओ।
अच्छा, एक बात बताइए कि ये जो पूरा इलाका है आपके यहाँ पर कितने मजदूर परिवार इस वक्त यहाँ पर रह रहे हैं, कितने संख्या में लोग हैं, और आप लोगों को इस वक्त जो आवश्यकता आवश्यकता वही जिसकी आप लोगों को सख्त ज़रूरत है वो क्या है, वो बताइए, जिससे हम प्रशासन तक इस बात को पहुँचा सकें।
वो ये है कि हम पहली बात तो भूख मरी, ठीक है, पेट में अनाज रहेंगे तो हम लोग घर से बाहर नहीं निकलेंगे। यहाँ से लेके वहाँ तक सारे मजदूर ही रहते हैं, यहाँ पे कोई बड़े आदमी नहीं रहते हैं, सब मजदूर वाले हैं। ये देखो माल वाल पड़े हैं क्योंकि जा ही नहीं पा रहे, क्या करेंगे बताइए। भूखमरी मिट जाएंगे तो हम लोग हमारे घर में रहेंगे, भूखमरी नहीं मिटेंगे तो मजबूरन हम लोगों को घर से बाहर जाना पड़ेगा। क्या करेंगे आप बताओ।
सभी क्या यहाँ पर किराए पे रहते हैं?
हाँ, आधे लोग तो किराए पे रहते हैं, आधे लोगों का खुद का घर है, जो बेचारे रोज के कुआं खोदो रोज के पानी पीने वाले हैं। आप चाहो तो सबके घर में जा जा के देख सकते हो, दो दिन के अलावा तीसरे दिन का राशन नहीं मिलेगा। जा रहे लूट लूट के लेके आ रहे, रात को बारह बारह बजे पता चल रही कि उधर मिल रहे तो उधर जा रहे, पैदल ही जा रहे, पब्लिक क्या करेगा, लेकिन वो भी नहीं मिल रहे, पुलिस वाले मार मार के भगा दे रहे, वापस आ जा रहे। क्या कर सकते हैं आप बताइए। यहाँ तो कोई अमीर है ही नहीं, सारे मजदूर लोग हैं।
कितने परिवार यहाँ पर है?
यहाँ पे कम से कम तीन सौ चार सौ परिवार तो है इस गली के अंदर, इतने तो है।
ईदगाह कॉलोनी की कौन सी गली है ये?
ये ईदगाह के जस्ट पीछे टायर वाली गली।
ये ईदगाह के जस्ट पीछे टायर वाली गली है, जहां ये बता रही हैं कि 250 से 300 मजदूर परिवार इस वक्त यहां पर रहते हैं और इन लोगों को अब प्रशासन की माकूल व्यवस्थाओं का इंतज़ार है कि कब इनके घर में आ, राशन की कोई व्यवस्था पहुंचे, किसी प्रकार से सुविधाएं इन लोगों के पहुंच में। एक शिकायत और बच्चों को लेकर और है, उनसे हम जाते हैं। बच्चों को लेकर क्या आप कह रही हैं, कुछ कह रही हैं?
बच्चे का तो क्या है, बच्चे तो अब बड़े तो रुक जाते, बच्चे लोग रुक नहीं पाते, तो ना ही इधर कोई दवाइयों का छिड़काव है ना कुछ है, तो हम लोग भी कब तक बच्चों को मार मार के घर में बिठाएंगे। हम तो यही कहते हैं, प्रशासन से भी हाथ जोड़ के निवेदन है कि इधर दवाई छिड़काए जाए, थोड़े हम लोग भूखे प्यासे बैठे, हम लोगों को खाना मिल जाए बस, और कुछ नहीं चाहिए हम लोग।
चलिए, निगम से यही अपील है, प्रशासन से यही अपील है कि ऐसी कोरोना महामारी जो वैश्विक महामारी घोषित हो चुकी है, उसको रोकने के लिए, उसकी रोकथाम के लिए इनके इलाकों के अंदर भी सैनिटाइज करवाया जाए, इनके इलाके के अंदर भी सहूलियत पहुंचाई जाए, राशन की व्यवस्था करवाई जाए। और जो गाड़ियां, जो राशन की गाड़ियां आ भी रही हैं, कुछ जो नीचे तक ही रुक रही हैं, इनका कहना है कि वो इस इला, इलाके तक भी आए। खैर, देखना होगा कि इन मजदूरों के पास तक प्रशासन कब तक सुविधाएं पहुंचा पाता है। कैमरा पर्सन राजवीर के साथ सुशील पाल, MTTV India, Ajmer.
बहुत तम, बहुत है परेशानी।
क्या क्या दिक्कत?
कोई भी सामान नहीं है, एकदम से बंद करा तो एकदम से कहाँ से बच्चे मजदूर मजदूरी करता है तो कहाँ से लाएगा वो, घर में बैठा है, कुछ भी नहीं है, देख लो भले नहीं, कुछ भी नहीं, आटा तेल कुछ भी, और चल भी नहीं सकती हूँ।
अच्छा, राशन होगा घर में या नहीं है? कुछ भी नहीं है अभी? अच्छा,
क्या करे इस हाल में, बहुत परेशानी हो रही हूँ मैं। न दूध न वो, आज चार दिन से चाय नहीं बनी, नहीं सब्जी रोटी कुछ भी नहीं।
प्रशासन सर।
ऐसे कोई दे देता तो खा लेते हैं, नहीं तो बैठे हैं।
हम्म।
बोले में यही हाल हो रहा पूरा गली में, क्या करा जाए।
अच्छा, कितने दिन हो गए?
आज चार पाँच दिन हो गए ज़्यादा, हाँ जो खा लिया उसके बाद ज़्यादा कर तो चार पाँच दिन से परेशानी होगी।
क्या चाह रहे हो आप? प्रशासन क्या कैसे सहूलियत पहुंचाए, क्या पहुंचाए आप लोगों के पास तक?
आप हमारे पास राशन पानी सब पहुँचाओ, और एक रुपया भी नहीं है तो कोई दूध पानी लेके खर्चा भी कर सके इंसान, ये परेशानी है।
हम्म।
और पग से भी नीचे कोई दवाई वगैरह की ज़रूरत हो तो इंसान कोई पैसा प्राइवेट में ही दिखा दे, सरकारी में इतनी दूर कहाँ भीड़ भाड़ में ले जाने नहीं दे, ये दिक्कत है।
हम्म। नाम क्या आपका?
लक्ष्मी बाई, विधवा हूँ मैं।
अभी परेशानी है, घर में है नहीं सामान, हाँ राशन पानी नहीं है।
राशन? अच्छा, कितने दिन हो गए?
कल से ख़त्म हो गया, एक दो दिन का था खा लिया अब बस।
हम्म। तो अभी तो इतना लंबा समय है।
आज दो समय तो अब क्या करें, प्रॉब्लम है हमारी, हम जा नहीं सकते, हम विकलांग हैं।
हाँ। हाँ। अब क्या चाहते हैं आप प्रशासन से, क्या सुविधाएं आप लोगों तक पहुंचाई जाएं?
हमारे पास राशन पानी चाहिए, और क्या चाहिए हमारे को,
अच्छा,
और क्या चाहिए, खाने के लिए चाहिए।
राशन की व्यवस्था की जाए आप लोगों के लिए।
हम्म।
कोई गाड़ी अभी तक यहाँ पर आई है?
नहीं नहीं आई है, नीचे आई थी, आज दो बार गई, ख़त्म हो गई, पैदल आई, चल पैर से चलने नहीं आता है, तो वो मैं तो आधा गेला से रास्ता से वापस आ गई।
नहीं आई है? हम्म। हम्म। अच्छा, कोई पार्षद वगैरह आया है आप लोगों तक?
नहीं नहीं।
नहीं आया?
भैया मेरा नाम कल्लू खान चीता है, मैं ईदगाह निवासी का रहने वाला हूँ। हमारे वार्ड की ये समस्या भैया कि हमने सभी देवनानी से लेके अपने चंद्र साकला पार्षद है इनसे लेके सबको शिकायत करके देख ली, पुलिस प्रशासन को भी बोल के देख लिया कि हमारे वार्ड में आवे कुछ जानकारी लेवे कि हम मजदूरों की क्या प्रॉब्लम है क्या प्रॉब्लम नहीं है। ना ही तो कोई आता है ना ही कुछ आता है। जैसे जो हेल्पलाइन नंबर जैसे देवनानी जी ने छोड़ रखा है, इन्होंने छोड़ रखा है, उन पर हम कॉल करते कि आपकी सर गाड़ी आती है तो आप हमारे को सूचना दिए, नीचे से आती है नीचे से चली जाती है। तो हमने उनको एक तरीका बताया कि सर ऐसे तो हमारे को पता नहीं लगेगा, हमारे यहाँ पे मस्जिद है उसमें आप ऐलान करवा दो, या हमारे जैसे पड़ोस में बहुत से देवनानी जी के चंद्र साकला के मेंबर रहते इनको फ़ोन कर दो तो हम चले जाएंगे। तो इन्होंने बोला ऐसा कुछ नहीं है भैया, आपको खुद को जाना पड़ेगा। तो हम खुद भी गए थे भैया बर्तन लेके, लेकिन वहाँ पे क्या होता है भैया भारी लंबी लाइन लग जाती है। लंबी लाइन लगती है तो भैया वही बात होती है कि एक तरफ से, से तो सरकार बोलती है घर में बैठो, और एक तरफ से यही पार्षद लोग यही नेता लोग बोलते हैं कि आप बाहर आके रोड पे लो। तो सर इसमें हम क्या कर सकते हैं, आप बताइए सर, इतनी बड़ी प्रॉब्लम है। तो इससे आज हम परेशान होके सब मोहल्ले वालों ने मिलके इकट्ठा होके यहाँ पे हमने न्यूज़ चैनल वाले को बुलाया, MTTV INDIA वाले को, कि आके हमारी प्रॉब्लम सरकार द्वारा पहुँचाई जाए। ना हमारी गली में कोई सैनिटाइज किया गया, ना कोई बात। हमारे बच्चों की ये हालत है भैया कि इस घर में भूखे मर रहे, ना हमारे बच्चों को कहाँ पे जा सकते हैं, ना कोई बात। और सारे मजदूर लोग हैं भैया, एक घर के अंदर छः छः सात सात मेंबर रहते हैं। कोई यूपी से आया हुआ है, कोई कहाँ से आया हुआ है। हम यहाँ के अजमेर के निवासी है, तो भैया हम कहाँ जाएंगे? हम रोज़ कमाते रोज़ खाते। ठेकेदार के पास में जाके कुछ बोलते थे, ठेकेदार लोग बोलते हम क्या करें, हम हमारे खुद के पास में पैसा नहीं तो आपको कहाँ से देवे।
हम्म।
सरकारी आदमी के पास जाते हैं तो सरकारी आदमी बोलते हैं कि आप रोड पे आके लो, तो रोड पे जाके इकट्ठा होते हैं भैया तो डंडे पड़ते हैं।
हम्म।
और एक यहाँ पे भैया क्या हो रखा है कि सब अपने अपने घरों के अंदर कॉपी पेन डायरी लेके इकट्ठे हो गए कि अपना अपने सामान का नाम लिखाओ तो आपको सामान मिलेगा। वहाँ पे जाते हैं, वहाँ पे थोड़ी सी भीड़ इकट्ठी होती है तो वो लोग घर के अंदर चले जाते हैं, बोलते नहीं लिखेंगे आपका नाम। तो भैया हम क्या करें बताओ।
अच्छा, प्रधानमंत्री अपील कर रहे हैं कि मजदूर वर्ग का ध्यान रखा जाए, उनकी तनख्वाह नहीं काटी जाए, उन लोगों को जब तक छुट्टी है तब तक उनको वेतन दिया जाए। इस स्थिति पे आप लोगों को दिए जा रहे हैं जो ठेकेदार आप लोगों के हैं?
भैया ठेकेदार लोगों ने सब बोल दिया भाई हमारे पास अगर मजदूरी करोगे तो हम आपको पैसा देंगे, हमारे पास मजदूरी नहीं करे तो हम आपको कहाँ से देंगे।
हम्म। हम्म।
हम तो खुद काम चलता तो पैसा आता हमारे पास, इससे आगे हम आपको क्या करेंगे।
हम्म। हम्म।
जो हमारी मजदूरी बनती थी वो दे दिए, जो दो सौ तीन सौ एडवांस देना था ठेकेदार लोगों ने वो दे चुके। अब उनके बाद में उनके आगे भी हाथ फैलाते तो भैया वो भी मना कर दिया साहब कि भाई नहीं मिलेगा आपको किसी को भी कुछ।
हम्म। कितने परिवार रहते हैं यहाँ पर?
भैया यहाँ पे करीबन तीन सौ साढ़े तीन सौ लोग हैं, जिसमें से भैया बहुत से घर ऐसे हैं कि जो कल चल फिर भी नहीं पाते और ना ही कहीं जा सकते।
हम्म।
और जो प्रशासन को बोलते तो प्रशासन एक ही बात बोलती है रोड पर जाओ, रोड पर जाते तो भैया डंडे पड़ते, तो कौन जाएगा भैया आप बताओ।
हम्म।
इसी हालत में अगर सरकार आके इस गली में आके नहीं देखेगी तो फिर कौन देखेगा। ये गली पड़ती भैया इतनी ऊपर की जिसकी कोई सीमा नहीं है।
नमस्कार, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड 19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुंह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आंख, नाक और मुंह को हाथ से न छुएं। आप अपने हाथों को समय-समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएं। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। ऐसे लक्षण दिखने पर तुरंत तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। अस्पताल में आप अपने मुंह पर मास्क या रुमाल जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक हेल्पलाइन है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए।